I know you told your friend.
दोस्तों आज की वीडियो में बनाने वाले हम बबल बनाने का लिक्विड, तो इसके लिए हमें चाहिएगा पानी। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा विम। हम बनाने वाले एकदम परफेक्ट बबल जो बहुत ही अच्छा बनेगा। इसमें थोड़ा सा डालेंगे हम चीनी दोस्तों, और चीनी डालने के बाद थोड़ा सा हमें चाहिएगा कॉर्नस्टार्च यानी कि मक्का का आटा, और इसके बाद हम डालेंगे इसमें ग्लिसरीन। और ये एक इस तरह का लिक्विड बनने वाला है जो हर तरीके की मशीन के अंदर कहीं भी आप बबल बनाने के अंदर डाल सकते हैं, और इससे जो बबल बनेंगे बहुत बड़े बनेंगे, बहुत ज़्यादा देर तक टिकेंगे, तो एकदम परफेक्ट वाला लिक्विड ये बनने वाला है। तो ग्लास थोड़ा सा फटा हुआ था जिसकी वजह से पानी इसमें से निकल रहा था, तो मैंने दूसरे डब्बे के अंदर इसको रख लिया है। और अब इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद दोस्तों हम छोड़ देंगे एक रात के लिए। देखिएगा अभी बबल बन रहे हैं बट जल्दी जल्दी फूट रहे हैं।
Eight hours later.
और ये देखिएगा दोस्तों एक रात छोड़ने के बाद लिक्विड हो गया तैयार। और ये देखिएगा कितने बड़े बड़े कितने अच्छे अच्छे बबल दोस्तों इससे बन रहे हैं। इस तरीके से आप बबल का लिक्विड बनाकर किसी भी मशीन में जो बच्चों के लिए है जिससे बबल बनते हैं आप बना सकते हैं, उसके अंदर डाल सकते हैं और बहुत ही अच्छे बबल बनेंगे इसके थ्रू। वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों एक लाइक का बटन जरूर दबाइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और सबके साथ शेयर भी कीजिएगा।